अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ Kerala style chicken fry की रेसिपी, जिसमें बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। कूटे मसालों के साथ हम इसे बनाएंगे, जिसमें बहुत अच्छा सा फ्लेवर आएगा और साथ ही साथ ये बनाने में भी बेहद आसान है और खाने में भी बहुत डिलीशियस बनकर ये chicken fry तैयार होता है। तो चलिए बनाते हैं chicken fry की ये रेसिपी। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर ये देखिए डेढ़ इंच का अदरक का टुकड़ा ले लिया है, छः से सात कली लहसुन की, हाफ टी स्पून सौंफ, चार मैंने सूखी लाल मिर्च ली है, दो हरी मिर्च ली है और सात से आठ मैंने कढ़ी पत्ता ले लिया है। इसे हम दरदरा सा पीस लेंगे और इसे हम इस तरह से देखिए मैंने दरदरा सा कूट लिया है। कूटेंगे तो बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। और ये हमारा मसाला chicken fry के लिए तैयार है। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है सिक्स हंड्रेड ग्राम चिकन, जिसे इस तरह से बड़े बड़े पीसेस थे ना उस पर मैंने कट लगा लिया। अब हमें इसमें डाल देना है ये कूटा हुआ मसाला, जिससे हमारे चिकन में बहुत अच्छा सा टेस्ट और फ्लेवर आने वाला है। तो चलिए ये मसाला सारा हम इसमें डाल डाल देंगे। हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर ऐड करेंगे, एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे, हाफ टी स्पून गरम मसाला पाउडर ऐड करेंगे, नमक ऐड करेंगे स्वाद अनुसार, आधा नींबू का रस हम इसमें ऐड करेंगे। तो ये रस हमने इसमें ऐड कर दिया है नींबू का। और ये सारी चीज़ों को हमने बहुत ही अच्छे से चिकन के ऊपर लगा लेना है। तो ये सारे मसाले हम अच्छे से चिकन के ऊपर लगा लेंगे। बिल्कुल भी हमें इसमें कोई भी मसाला ऐड करने की ज़रूरत नहीं है, ना चिकन टिक्का फ्राई के लिए मसाला, ना दूसरा कोई मसाला बिल्कुल लगाने की आपको ज़रूरत नहीं है। ऐसे ही बहुत अच्छा टेस्ट देगा। तो ये सारा मसाला हमने मिला लिया। उसके बाद हम इसमें डालेंगे चावल का आटा। तो यहाँ पर हम एक टेबलस्पून भरकर इसमें ऐड कर देंगे चावल का आटा और इसे अच्छे से लगा लेंगे, चिकन के ऊपर कोट कर लेंगे हम। इससे बहुत ही क्रिस्पी हमारे जो chicken fry है वो बनकर तैयार हो गए और जो हमने मसाला लगाया ना वो भी फ्राई करते वक्त निकलेगा नहीं और बहुत अच्छा टेस्ट भी देगा। तो चलिए ये चावल का आटा भी हमने चिकन के ऊपर लगा लिया। बस हम इसे आधे से एक घंटे तक अब मैरिनेट होने रख देंगे ताकि हमारे chicken fry में बहुत अच्छा टेस्ट आए। तो चलिए इसे रख देते हैं हम मैरिनेट होने के लिए। उसके बाद आधे से एक घंटे बाद हम इसे फ्राई करेंगे। तो हमने पैन में तेल डाल दिया है, तेल अच्छा सा गर्म हो चुका है। उसके बाद हम इस पर रख देंगे इस तरह से चिकन और हाई फ्लेम पर पहले हम चिकन को ऐड करेंगे, फिर हम गैस की फ्लेम मीडियम कर लेंगे और मीडियम फ्लेम पर हम इसे पकने देंगे। जब तक कि अच्छा सा गोल्डन कलर की लेयर नहीं आ जाती एक तरफ से, तब तक हम इसे फ्राई करेंगे और फिर हम इसे पलटेंगे। तो ये सारा चिकन मैंने एक ही दार में इसमें ऐड कर दिया है। तो ये देखिए एक तरफ से अच्छा सा देखिए कोटिंग आ चुकी है गोल्डन कलर की। तो हम इसे पलट लेंगे और मीडियम फ्लेम ही हमें रखना है ताकि हमारा चिकन अंदर तक पूरा गले और बिल्कुल सॉफ्ट रहे अंदर से और अच्छा कच्चा भी ना रहे, जिससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा अगर कच्चा नहीं रहेगा तो, और ये अच्छे से मसाला पकेगा भी। तो यहाँ पर मैंने पलट लिया है। पलटते हुए भी हम इसे दूसरी तरफ से भी पकने देंगे मीडियम फ्लेम पर लगभग सात से आठ मिनट के लिए, ताकि हमारा चिकन बहुत ही अच्छे से फ्राई हो। ये देखिए आपको दोनों तरफ से बता देती हूँ, चिकन बहुत अच्छे से फ्राई हो चुका है, हड्डी से अलग हो रहा है चिकन, मतलब ये बहुत अच्छे से अब फ्राई हो चुका है। तो चलिए इसे निकाल लेते हैं प्लेट में। तो देखिए कितने आसानी से हमारा ये chicken fry बन गया है और इसमें जो फ्लेवर आता है ना वो बहुत अच्छा आता है। जो सौंफ और हमने कूटे मसाले डाले हैं उसका बहुत अच्छा इसमें टेस्ट आता है।
तो बच्चे और बड़े दोनों को पसंद आने वाली ये रेसिपी है chicken fry की। आप भी इस तरीके से बनाएं, झटपट chicken fry आपका भी होगा, खाने में भी बहुत मज़ेदार रहेगा और अलग टेस्ट आपको बिल्कुल मिलेगा। तो आपको ये केरला स्टाइल chicken fry की रेसिपी कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। ये देखिए अंदर ऊपर से एकदम क्रिस्पी, अंदर से एकदम सॉफ्ट और खाने में बहुत ही डिलीशियस है ये chicken fry recipe कैसी लगी मुझे ज़रूर बताएं। अच्छी लगी तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब भी कीजिएगा। Thanks for watching, have a good day.